हलू फ्रेंड जी के अपक्स में आपका स्वागत है यहाँ वीडियो कॉमन इलिजिलिटी टेस्ट का भाग दीन है यदि आप लोग पिछले दोनों पार्ट्स को नहीं देखे तो क्रिपेर देख लीजिए इस वीडियो में उन सभी सब्जेट्स को कवर किया गया है जहां से एक जाम में प्रस्ण आते हैं इसके अलावा प्रतेक प्रस्ण के साथ कुछ अन प्रस्णों को भी जिक्र किया गया है इसलिए वीडियो को पूरा अन तक जरूर देखे चलिए शुरू करते हैं आज की टॉपिक आज का फस्ट क्योशन है लोग सभा चुनाओ लणने के लि किसी भी मत दाता को बोट देने के लिए कमसे का मठारा वर्स होना चाहिए नेक्स्ट ओप्सन है कीस बर्स ग्राम पंचायक में चुनाओ लणने के लिए कीस बर्स होनी चाहिए नेक्स्ट है तीस बर्स राज सवा एवं मिधान परसत की चुनाओ लणने के लिए तीस बर्स बिंदु को ध्यान में रखिए नेक्स्ट क्यों से सिकंदर के गुरु कौन थे इसका राइट अंसर है अरस्टू यहां पर सिकंदर के गुरु अरस्टू है अरस्टू के गुरु पलेटो थे जबकि पलेटो के गुरु सुकराग थे आये इन सभी को याद करने की कोशिस करते यहां पर माल लिजी कि आप किसी दो एस के बीच खड़ा हैं आपको यहां पर एस से सिकंदर का नाम शुरुआत करना है हैं सिकंदर के गुरु अरस्टू थे अरस्टू को गुरु पलेटो थे पलेटो को गुरु थे आप इसके माधम से अषानी सी रख सकते हैं कई वार इसी प्रसण को घुमा कर पूछ सकता है प्रस्ट में रहा है कि अरस्टू की सिस्से कौन थे हैं तो इन दोनों प्रकार से आपको इस प्रस्ट को देखना है चलिए सीकंदर से सम्मद कुछ अन्मात्पुन बिंदों को समस्ते हैं सीकंदर का जनम 356 इसापुर में हुआ था इसकंदर के पिता का नाम फिलिप सिकंदर भारत पर 326 इसापूर में आक्रमन किया था जबकि 325 इसापूर में सिकंदर भारत से अस्थर मारक से लोड़ गया था इसके बाद 323 इसापूर में सिकंदर की मिर्टू बेविलोन में हो गई सिकंदर का सेनापति स्ल्यूकस मीकेटर था, जद की निर्याकस इसके जल सेनापति था, सिकंदर के प्रिय retained होडा का नाम बाउ कैफला था, सिकंदर का भारत में पंजाब के सासक पोरस के साथ यूद हुआ था, यह यूद जेलम न दी के किनारे हुआ था, इस यूद को इसका अंसर घनानंद याद रखना है। घनानंद मगत का बहुत ही बड़ा सासक था। आता इन सवी महत्पून प्रस्णों को ध्यान में रखी है। नेश्ट क्योशन है असोक ने तृतिय बहुत सम्मेलन कहां बुलाई थी। इसका राइट अंसर है ऑप्षन सी पाठली पूत्रे। असोक ने पाठली पूत्र में दोसों कामन इसापूर में या सम्मेलन बुलाई थी। कई जगा इसके तीथी 255 इसापूर्वी दिया हुआ ह कुल मिलाकर चार बहुत सम्मेलन का योजन हुआ था। पहला सम्मेलन राजगिरी में 483 इसापूर में हुआ था। या सम्मेलन अजाद सत्रू के सासनकाल में हुआ था। दूसरा सम्मेलन 383 इसापूर में बैसाली में हुआ था। या सम्मेलन काला सुप के सासनकाल में हु होता है और का से कनिस्क होता है चली next प्रस्न को देख लीते हैं next question है बीना दूर्ग के मात्र सिंधू नगर कौन सा था इसका राइट नसर है option d चनहुदुलो चनहुदुलो एक मात्र नगर था जा एक भी दूर्ग नहीं था इसकी खोज मैके एवं एंजी मन्युम्दार नी किया था, यहां सिंदू नदी किनारे इस्थी थे, यहां पर चन हुदलो एवं मोहन जोदलो का कुछ अंती मच्छर मिलता है, अता आपको ध्यान में रखना है कि मोहन जोदलो भी सिंदू नदी किनारे इस्थी था, मोहन जोदलो की कोज राखल दसम नरजी 1922 में किया था नेक्ष्ट ऑप्चन रावी ने कीनारे इस्थि थे नेक्ष्ट मंए राजस्थान और मांगर जिला में इस्थि थे अताइं सही मतुन सुण बिंदू को ध्यान में रखीए Next question है, किस लोग सबा कार्चकल बढ़ाया गया था? इसका राइट अंसर है और वज़ाने पाचवी. पाच्वी लोग सबा कार्चकल 5 से 6 बर्स कर दिया गया था. पाच्वी लोग सबा के कार्चकल को 42 सेवीधां संसोतंड माउन बढ़ाया गया था. जबकि 44 में सविधान संसोधन दोवारा वापस 5 बर्स कर दिया गया इसके अंसर को याद करने का तविका बहुत ही सिंपल है जैसा कि हम लोग जानते हैं कि लोग सवा का कार्चकल 5 सल होता है बस आपको यहां से जुड़कर याद रखना है पर्थाथ पांचमें लोग सवा का कार्चकल एक बर्स बढ़ाया गया था यहां से कुछ प्रस्र और बनते हैं उसे भी समाजनी की कोसिस करते हैं 42 में सविधान संसोधन 1976 में हुआ था इसे लगु सविधान के नाम से जाना जाता है देखिए कई वार इसके एकजाम में येर पूछ देता है प्रनतु 1976-1978 में कनफ्यूजन होता है एक सिंपल ट्रिक के माधम से इसे याद कर सकते हैं यहां पर 4 और 2 को आइड करेंगे तो 6 प्राप्त होगा यहां पर इसके येर में अंती मीनिट 6 है इस परकार आप जोड के याद रख सकते हैं ठीक इसी परकार 4 प्लस 4 8 होता है इसके येर का अंती मीनिट 8 है इस परकार आप असानी से इसी भी जोड कर याद रख सकते हैं यदि आप इस बीदी से याद करेंगे तो कभी कनफ्यूजन नहीं होगा नेश्ट क्योशन है उबेर कप का संबन्द की स्खेल से है इसका रेट अंसर है ओप्शन भी बेडमिंटन उबेर खेल का संबन्द बेडमिंटन से है मुख रूप से इस स्खेल में महिला भाग लेती है आईए इसके अलावा भी कुछ अन का नाम याद रखते हैं जैसे सुदिर्मन कप, थॉमस कप, नारंग कप, चड़ा कप, रहं तुल्ला कप, एवं अमरित दिवान कप इन सभी का नाम दियान में रखें क्योंकि यहां से प्रसनाते रखते हैं इसे याद करने का बहुती सिंपल तरीका है, पोलो को अंगरेजी में पी ओ एलो लिखते हैं यहां पर देखिए पोलो में कुल मिलाकर चार लेटर है, आता आपको इसकी संख्या भी यहां से जोड़कर याद रखना है इस खेल की सुवाथ स्वर्पतम मनीपूर में हुआ था, यहां खेल गोडो के माध्यम से खेली जाती है, इस खेल का खेल परिसर सबसे बड़ा होता है आता पोलो से इन सभी महत्पून बिंदू को ध्यान में रखे है, पोलो से मिलता जुलता एक और खेल है उसका नाम है वाटर पोलो, इसमें खिलाडियों की संख्या साथ होती है तिकि इसे भी ट्रिक के मदम से याद करेंगे ओलो में खिलाडियों की संके 4 होती है यहाँ पर वाटर में कूल अच्रों की संके 3 है जब 3 प्लस 4 को जोड़ेंगे तो 7 प्राथ होगा अता इस बीधी से दोनों को असानी से याद कर सकते हैं यहाँ पर सिर्फ ध्यान रखना है कि एक में हिंदी अच्र लेना है जब कि दुसरा में अंग्रेजी अल्फबेट लेना है यहाँ पर नेक्स्ट ओप्शन है 5 बास्केट बॉल में खिलाडियों की संके 5 होती है नेक्स्ट ओप्शन है 6 बॉली बॉल में खिलाड़ियों कि संक्या 6 होती है। नेक्स्ट ओप्सन है 7, नेट बॉल एवं बार्टर पॉलो में खिलाड़ियों कि संक्या 7 होती है। आये कुछ आयन मत पुन बिंदू को समझते हैं। बेस बॉल में खिलाड़ियों कि संक्या 9 होती है। खोखो में खिलाडियों की संक्या 9 होती है, जिम्नास्टिक में खिलाडियों की संक्या 8 होती है, टेनिस एवं टेबल टेनिस में एक या दो खिलाडियों होती है, रगबी फुटबॉल में खिलाडियों की संक्या 15 होती है, इस खेल में सिरवादिक मात्रा में खिलाडियों की स से जानते हैं भारत सरकार नहीं 1990 में भारत रत में दिया था यह पुरुषकार पाने वाले वा दूसरे विदेशी बेगती थे भारत रतन प्राप्त करने वाला पर्थम विदेशी नगरे खान अब्दुल-गफार खान थे पताइन सवी महत्पुर्मिंदू को ध्यान में रख है जिसमें जिंग, कॉपर एवं निकल मिला रहता है यहां परसन काफी एक्जाम में पुछा जाए चुका है प्रंतु आप्शन में काफी कन्फिजन होता है यहां पर मैं आपको एक टिप्स बता रहा हूं जिसके मादेम से कभी अंसर गलत नहीं होगा आपको सिर्फ याद रखना है कि जर्मन सिल्वर में सिल्वर नहीं मिला होता है यहां पर देखिए ओप्सेन अ में सिल्वर है ओप्सेन बी में सिल्वर है ओप्सेन सी में सिल्वर है इस प्रकार देखना है कि तीनों ओप्सेन छड़ जाता है अता इस मेथट के अधार पर इसे याद रख सकते ह अन्तता क्या बनता है। इसका रच अप्शन से सीछा। यहां पर उग्रेनियुम के 2 regulator का नाम याद रखना है। पहला है पीच बिलेन्ड जिससे कलापरोअट बेग्नीक ने युरेनियुम को प्रैक्षत किया था। दुसरा कार्नेटाइट को याद रखना है। यहाँ पर इरेनियम के खान से भी प्रसन आता है। इसका नाम आपको याद रखना है जादो गोड़ा। चलिए नेक्ष्ट प्रसन को देखते हैं। नेक्ष्ट क्योशन है भारत का पहला इंजिनिरिंग कॉलेज कहां इसती थे। इसका राइट अंसर है ऑप्षन डी रूल की या उत्राखंड में इसती थे। भारत का पहला इंजिनिरिंग कॉलेज रूल की में इसती थे। नेक्स्ट क्योंसन है भारत में सिचाय की सबसे लंबी नहर का नम क्या है? इसका राइट अंसर है option बी इंद्रा गांदी नहर भारत की सबसे लंबी सिचाय की नहर है नेस्ट क्योशन है, क्रायोजेनिस किस्य सम्मधित बिज्ञान है, इसका राइट अंसर है, आप्सन है निन्त अपमान, क्रायोजेनिस के अंतरगत निन्त अपमान का दिन क्या जाता है नेश्ट क्योंसन है भारत का कौन साराज अधिक्तम राज सीमाओं को छूता है इसका राइट एंसर है ओप्सन सी उत्तर प्रदिश यह कुल मिलाकर नो राज्जियों के सीमा को छूता है जिसमें एक दिल्ली NCR भी आता है नेश्ट क्योंसन है भारत का देचिंतम प्रवत सीरिनी है इसका राइट एंसर है ओप्सन डी काडमम कई वार काडमम के स्थान पर इलाइची दियाव रहेगा यहां भारत का देचिंतम प्रवत सीरिनी है आए कुछ अन प्रस्णों को भी देख लेते हैं पहला प्रस्ण यहा है कि दच्छिन भारत का सबसे उची चोटी कौन है इसका अंसर आपको याद रखना है अना मुड्डी यह चोटी अना मलाई पहाड़ी में इस्तित है यहां पर देखिए दोनों का नाम मिलता जुलता है यहां पर दोनों का नाम में अन्ना छुपा हुआ है दूसरा परसन आत इसका राइट अंसर है ऑप्शन भी 189 बरतमान में अंतराश्टी मुद्रा कोस के सदस्यों के संक्या 189 है इसके अंतिम सदस्यों बनने वाला देश नौरू है जो अपरेल 2016 में इसका सदस्यों बना था यहां पर कूल सदस्यों के संक्या 189 है जिसके अंतिमांक 9 है बस आप को नौस नौरू याद रखना है अंतराष्टिय मुद्रा कोस्ट के स्थापना 27 देसंबर 1945 को की गई थी जबकि यह कार करना एक मर्च 1947 को परराम किया बर्तमान में इसके हेड क्वार्टर वासिंग्टेंड इसी में है यदि बर्तमान में इसके मैनेजिंग डेक्टर की बात क रखिए नेश्ट क्योशन है प्लांड एकनोमी फॉर इंडिया पुस्तक के लेकर कौन है इसका राइट अंसर है ऑप्शन से एम बिसो सरया है या पुस्तक 1934 में प्रकासित हुई थी कई वर एक्जाम में इसके यह भी पूस्ट देते हैं नेश्ट क्योशन है निमने लिख कुछ अन बेब ब्रोजर इस प्रकार है जैसे सफारी, इंटरनेट एक्स्प्लोरर, यूसी ब्रोजर, गूगल क्रोम इसके लावा भी कुछ अन बेब ब्रोजर है प्रन्तु इतना का नाम याद रखेंगे तो एक जाम में असानी से इसे हल कर सकते हैं यहां पर दिखिए ग परकार आपको तीन कटगरे में इस याद करना है नेश्ट क्योशन है आपको बताना है कि डगडग गो क्या है इसका राइट एंसर है ऑप्शन सी सर्च इंजन डगडग गो एक परकार की सर्च इंजन है चलिए कुछ अन सर्च इंजन का नाम जानते हैं जैसे गूगल, बि इस वखुशाली रिपोर्ट 2020 में बारत के कौन सा स्थान है इसका राइट एंसर है ऑप्शन डी 144 इस बर्स बारत का स्थान 144 आया है जबकि पहले स्थान पर स्वीडेन एवं दूसरे स्थान पर डेनमार्क है पिछले साल भारत का रंग 140 था जबकि 2018 में बारत का रंग 133 थ रखी आज का लाश्ट क्यों सड़े अर्थ सास्तर के चेत्र में बर्स 2019 का नोबल पुरुसकार किसी दिया गया है इसका राइट एंसर है ऑप्शन ए यह पुरुसकार अभिजीत बनरजी एस्टेर दूफलो एवं माइकल क्रेमर को संजूत रूप से दिया गया है यह पुर पुरुसकार उनैंसर rifshira से दिया जा रहा है पर्थम भारतिये अमर्शयने जिन्हें इस चेत्र में पुरुसकार दिया गया था उन्हें 1822 में ऑफ्ष्कार का विश्कार किया था बतं सही मत्तुन बिंदु को ध्याम में रखिये पाये औप्सण के नूँसर देखते हैं कि क्या प्रस्म बन सकता है option B में अभी अहमत अली या इथोपिया के प्रधान मंत्री हैं इन्हें 2019 का सांती का नोबल पुरुसकार दिया गया है उन्होंने अपने प्रोशी देश क्योंकि आने वाल एक्जाम में यह से प्रस्म देखने को मिल सकते हैं उमीद करता हूं कि आज के वीडियो आपको पसंद आया होगा यदि पसंद आयो तो लाइक शेयर कमेंट्स करना मत बुलिए साथी बेल आइकन जुरू दवाए ताकि लेटिस वीडियो आपको तुरन मिल सके मिलते हैं इसके अगले पट्स में तब तक लिए थैंक्यू धानेवाद